संख्याम लोग आये हुए हैं लेकिन हर्याणा प्रसासन ने उनको कौने कौने पर रोक रखा है आज के किस के बारे हैं और आज जो पूरा मुकदमा चला है हमारे बीच में अभी नवीन जी मौजूद है हम उनसे बात करते हैं पूरे प्रिक्रण का क्या है मारा जी का आश्रम बना हुआ है संद 2006 में वापे एक परसासन की और से और हम ये कहना बिलकुल गलत नहीं होगा के उस समय के मुख्य मंत्री ने खुद अपनी इच्छा जाहिर करते हुए सतलो का आश्रम को चारो और से गेर करके और संत्रामपाल जी मारा जी के उपर जुठा मुकदमा बनवाया था और उसी 302 के मुकदमे की सुनवाई आज अस्वनी कुमार गोयल जजज एडिशनल जजजो की हिसार में है सोरी रोतक में है उनके पास थी और उन्होंने पिछली तारिख पे संत्रामपाल जी मारा जी को व्यक्तिगत तोर पर पेस होने के आदेश दिये थे क्योंकि कई तारिखों से जिस जजज में संत्रामपाल जी मारा जी अभी बंद कर रखे है उस जजज की विशी में कोई प्रोब्लम चल रही थी किसी परकार से तो उसके तहट असुनी कुमार जी ने संत्रामपाल जी महाराजी को व्यक्तिकत तोर पर पेस होने के आदेश दिये थे लेकिन जैसे ही संत्रामपाल जी महाराजी के समर्थकों को उनको पता लगा के संत्रामपाल जी महाराजी व्यक्तिकत तोर पर कोर्ट में पेस होंगे यह सुचना अखबारों के माद्यम से मीडिया के माद्यम से जैसे ही उनके समर्थकों को पता लगी वो तुरंत अपने गुरुजी के दर्शन करने के लिए रोतक की और निकल पड़े और लाखों की तादाद में आज की तारिक में रोतक के अंदर संत्रामपाल जी महराजी के समर्थक मौजूद है लेकिन हर्याना सरकार ने जो नहीं चाहती कि संत्रामपाल जी महराजी के समर्थक कहीं पर भी अपना रोज भी परकटना कर सकें जो कि लोक तंतर ने बारत केंदर एक ऐसा नियम भी बना रखा है कि आदमी अपने दुख भी नहीं दुख रो सकता है लेकिन हर्याना सरकार भारत सरकार यह चाहती है कि संत्रामपाल जी महराजी के शिस्ष्चे अपना दुख भी पर कटना करें इनके साथ तो वो करते हैं कि इनको लट भी मारो और इनको रोने भी मत दो ऐसा है वैवार हरियारा सरकार और भारत सरकार संत्रामपाल जी महाराजी के नुएयों के साथ कर रही है और उसी के मद्धे नजर चलते हुए आज की तारिख में संत्रामपाल जी महाराजी के समर्थकों को रोतक के चारो कोणों के उपर रोग दिया गया है रेलेवे स्टेशन पर रोग दिया गया है बस्टैंड पर रोग दिया गया है ताकि ये कहीं पर इकठे ना होसके क्योंकि प्रसाशन सोचता है कि यह इकठे हो करके कोई उद्राव करेंगे लेकिन आज तक का इतियास है संदोजा जो परकरन है उसके अंदर जो लिखा हुआ है उस मैटर को सरेयाम उजागर कर दिया और वो जो मैटर है सिद्धे तोर पे ना कह करके इतना ही कहना उचित होगा कि अगर आपने समाज में किसी भी परकार का कोई भी बिगाड लेकर के आना है या समाज को गलत दिशा देनी है तो सत्यार्थ परकास के चोथे समुलास को आप उजागर कर देजिए कि시 بھی प्रकार की कोई भी ना किसी गलत किताब की जरूद पढ़ेगी ना कोई वीडियो की जरूद पढ़ेगी बच्छों को बिगाडने के लिए या समाज को गलत इसा देने के लिए उस चीज का संत्राम पाल जी महराजी ने विरोध गया और सिभीकों जो भी आरिया समाज के परवर्तक थे उनको आमंतरित करके यहां तक बोला कि किसी न किसी परकार से इस मैटर को यहां से अटा दिया जाए क्योंकि यह मैटर ना तो दारमिक्ता के मामले में ठीक है ना ही यह सामाजिक तोर पे समाज को एक नई दिशा देने के तरिके से ठीक है लेकिन जो आरिया समाज के परवर्तक थे उन्होंने अपनी रोजी रोटी बंद होते देख करके संत्रामपाल जी माहराजी के उपर जूठे मुकद में करवा दिये क्योंकि उस समय मुख्या मंत्री भूपेंदर सिंग उड़ा जी जो खुद आरिया समाज से बिलोंग करते हैं उनके पिता जी आरिया समाजी रह चुके हैं वो भी आरिया समाजी थे उन्होंने अपना नीजी इंटरस्ट इसमें दिखाते हुए संत्रामपाल जी महाराजी के उपर जुठे मुकदमे करवा दिये और जो आज संत्रामपाल जी महाराजी के उपर अब तक चलने लग रहे हैं उन मुकदमों में किसी भी परकार की अब तक कोई भी पैरवी में ऐसा प्रूफ सामने नहीं आया है जिससे ये सिद्ध हो सके कि संत्रामपाल जी महाराजी या उनके समर्थक दोशी हो क्योंकि एफेशल की रिपोर्ट ये कहती है कि जितने भी अथियार आस्रम से मिले है उनसे कोई गोड़ी नहीं चली और अगर उन आस्रम से मिले अथियारों से गोड़ी ही नहीं चली तो आस्रम के उपर या संत्रामपाल जी महराजी के उपर 302 का मुकदमा बनता ही नहीं दूसरी बात जो मुकदमा सरकार ने जिस बंदे के उपर बनाया हुआ है जिस आदमी के नाम से मुकदमा डाल रखा है वो खुद अपनी गवाई कोर्ट में दे करके जा चुके हैं कि ना तो हमने कोई किसी भी परकार की कोई फायार दर्ज करवाई और ना ही हमारे जिस आदमी की मृत्यू हुई है उनका कार्ण है तो जो भीड थी उस भीड में से ही किसी ने उनको गोड़ी मारी है जिसकी जैसे उसकी मोत हुई है सार इसी को लेकर सन 2014 में एक मुद्दा सामने आया था कि सन्त रामपाल जी ने निया पालका पर भी एक प्रिस्न चिन खड़ा किया था अभी मौका देखने को मिलाए 3-4-9 सुप्रीम कोट के 4 वचिस जजों ने भी सुप्रीम कोट पर सवाल खड़ा किया सर ए कहां से क्या रिलेट करता है देखिए सन्त रामपाल जी माराजी के उपर सन 2014 में बात आय थी सामने उस समय के जो भी विचारा दिन जो भी जज महुद्य जी थे उन्होंने अपनी कोई मांग रखी थी जिस मांग को सन्त रामपाल जी माराजी ने एकसेप्ट नहीं किया और जज महुद्य जी ने अपनी मनमानी मनवाने के लिए और उपर से हाई कोट से प्रैसराइज करवा करके premapal जी माराजी के उपर इस दरोतक के मुकदमे बनुद्यन. सर, आज जो सुप्रीम कोट ने भी जो नायपाल का में जो प्रिसृर्ण्यन ने खड़ा किया है आज संत्रांपाल जिएसे पहले भी कई बार चुके हैं कि नैपाल का पूरी तरह से खंडर हो रही है नैपाल का सुधार होना ची। संत्रांपाल जिन को सुजाव भी अर अब तक संगर्ष करते आ रहे हैं कि जो भी कानून है क्यों बी जजों के ऊपर जो कुछ जज ऐसे हैं सभी जज इस केटेगरी में नहीं आते लेकिन कुछ एक जज ऐसे हैं जो अपनी मनमानी करने के लिए निर्दोस मुकदमे तक अपने परैसर दे करके बनवा देते हैं लेकिन अभी जैसा कि देखने में आ रहा है सुप्रीम कोर्ट के चार जज जो खु मांग आज से 12 साल पहले संत्रामपाल जी महाराजी ने उठाई थी आज वही मांग सुप्रीम कोर्ट के जज उठाने लग रहे हैं तो इससे यह सिद्ध होता है कि जब वो सुप्रीम कोर्ट के सिनियर जज इस चीज की मांग उठा रहे हैं तो संत्रामपाल जी महाराजी आ करांती लेकर के आने से है समाज में बिगाड करने का उनका उदेशा नहीं है और उनका उदेशा है एक कानून हो एक जंडा हो और उस कानून को सभी मानने वाले हो और उसी कानून को लागू करने के लिए आखरी साहस तक संत्रामपाल जी महाराजी ने बोला आखरी सास तक संगर्ष करेंगे और जितने भी उनके समर्थक हैं लाखों की तादाद में आज की तारिख में उनके समर्थक है वो भी आखरी सास तक उनका समर्थन करते रहेंगे और उनका सहयोग है संत्रामपाल जी महाराजी के समर्थक अपने गुरुजी के वसनों के उपर जान देने को तियार है जंग है जंग है परपे मुकदमें बना करके जेड़ों में डाला जाता है लेकिन संत्रामपाल जी महाराजी के शिश्यों की हमारी मांग ये है मुख्य मंत्री हरियाना जी, मनोरलाल जी और परदान मंत्री जी से हमारा ये निवेदन है कि आप लोग परशासन को प्रेशान मत करो अगर आपने जेड़े बरनी है तो आप अपनी जेड़ों के दरवाजे खोल दीजिए जितने आप कोगे संत्रामपाल जी के नियाई अपने आप जेड़ में आकर के बैठ जाएंगे आपको परेशान होने की जुरूरत निया किसी भी परकार से आप जेड़ों के दरवाजे खोलो, आप दसों को बुलाओगे तो दस जार आएंगे आपके पास और जितने मर्जे आपने फासी तोड़ने आप फासी तोड़िये लेकिन ये आंदोलन जो संत्रामपाल जी महराजी ने चलाया है ये जारी है, जारी रहेगा, ना इसको कोई रोक पाया है और ना इसको कोई रोक पाएगा